घर में पैसा नहीं टिकता तो धन को चुंबक की तरह खींचते हैं ये वास्तु शास्त्र के नियम। नंबर एक, लाल किताब के अनुसार अगर आपके हाथ में पैसा नहीं टिकता है और जेब खाली रहती है तो अपने सिरहाने तांबे का पात्र रखें और उसमें कुछ दाने चावल और लाल चंदन डाल दें। अगले दिन सुबह उसे तुलसी के पौधे में चढ़ा दें, आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। नंबर दो, कुंवारी कन्याओं की समय समय पर पूजा किया करें और उन्हें दूध, चावल, चांदी का दान देकर उनका आशीर्वाद लें। नंबर तीन, लाल किताब के अनुसार अगर आप धन संबंधी समस्या का सामना कर रहे हैं तो आप 21 शुक्रवार तक 9 वर्ष आयु तक की पांच कन्याओं को चावल की खीर और मिश्री का प्रसाद खिलाएं, आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। नंबर चार, चावल चंद्रमा ग्रह का प्रतीक है और चंद्रमा शुक्र ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है और शुक्र ग्रह भोग विलास का ग्रह कहलाता है। अतः चंद्रमा को अर्घ देने के समय चावल का प्रयोग करने से घर में बरकत होती है। नंबर पाँच, जिनके घर में धन या कमाई में बरकत नहीं होती उन्हें घर में चावल की ढेर पर माँ अन्नपूर्णा को स्थापित करना चाहिए। इससे धन वैभव की प्राप्ति होती है। इससे धन वैभव की प्राप्ति होती है। चावल को कुमकुम के साथ मिलाकर भगवान को अर्पित करने से आपकी पूजा को भगवान जल्द स्वीकार करते हैं। नंबर छः, अगर आपके पास पैसा आता है और रुकता नहीं है तो साबुत ग्यारह चावल के दानों को लाल कपड़े में लपेटकर अपने पर्स में रखें। इस प्रकार पैसा आपके पास रुकता है। नंबर सात, शनिवार के दिन एक मुट्ठी चावल तालाब या सरोवर में मछलियों को डालें। इससे शनि दोष से छुटकारा मिलता है और शनि देव प्रसन्न होकर आपको मालामाल करेंगे और आप पर विशेष कृपा बनाएंगे। नंबर आठ, रोज सुबह उठकर एक मुट्ठी चावल तालाब में डालें और मन में अपने इष्ट देव का ध्यान करते हुए अपनी समस्या और परेशानी अपने इष्ट देव को कहें और उन्हें दूर करने की प्रार्थना करें। इससे आपकी सभी परेशानी दूर होंगी और आपको अपने इष्ट देव का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। नंबर नौ, पूर्णिमा के दिन आप चावल की खीर बनाकर चंद्रमा को अर्पित करते हैं तो आपका मन शांत होता है। यदि आपके घर में कोई बीमार है तो यह खीर खिलाने से उसकी पीड़ा शांत होती है। इतना ही नहीं, रात में चंद्रमा को अर्पित की गई खीर खाने से आपका भाग्य भी उदय होता है।
नंबर दस, चावल दान करने के भी अनेकों फायदे हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपके पितृ हमेशा शांत रहें और आपको आशीर्वाद दें तो किसी निर्धन को चावल दान करें। वहीं शनि के प्रकोप से बचने के लिए काले तिल में चावल मिलाकर दान करें। नंबर ग्यारह, यदि किसी का शनि कमज़ोर हो तो उसे जीवन में सफलता नहीं मिल रही हो तो हल्दी से चावल पीले करके अपने पिता के समान व्यक्ति को दान करने चाहिए। ऐसा करने से आपका सूर्य मजबूत होता है और आपके काम सफल होने लगते हैं। नंबर बारह, अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत करने के लिए वीरवार के दिन भगवान श्री हरि विष्णु को मीठे चावलों का भोग लगाएं, आपकी आर्थिक तंगी दूर होगी। नंबर तेरह, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शुक्रवार के दिन ग्यारह चावल एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर पोटली बना लें। इसके बाद माँ लक्ष्मी को ये पोटली अर्पित करें और विधिवत तरीके से पूजा कर लें। इसके बाद इस पोटली को उठाकर तिजोरी या अलमारी या फिर अपने पर्स में रख लें। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होगी और आपको कभी भी आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा। नंबर चौदह, रात को सोते समय अपने सिरहाने कुछ चावल के दाने रखें और सुबह नहा धोकर पूजा करें और फिर उन्हीं चावलों को हाथ में लेकर सूर्य को जल चढ़ाएं। आपकी धन से संबंधित समस्या का जल्द हल हो जाएगा। दोस्तों, अगर वीडियो की जानकारी अच्छी लगे तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।